नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। महाराष्ट्र की राजनीति में यह अजान वर्सेस hanuman chalisa का विवाद थमने का नाम ही नहीं ले रहा। रोज कुछ न कुछ ऐसी खबरें आ जाती है जिससे बवाल मच जाता है और हर बार महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री uddhav Thackeray की किरकिरी हो जाती है। Maharashtra Navnirman Sena के प्रमुख Raj Thackeray ने एक खुला पत्र, एक खुली चिट्ठी uddhav Thackeray के नाम लिखी तो मालूम चला उन्हें जान से मारने की धमकी दे दी गई। और तो और इधर सुप्रीम कोर्ट में भी आज एक ऐसा फैसला हो गया जिससे uddhav Thackeray के लेने के देने पड़ रहे हैं। जो तमाम आरोप, जो जिन धाराओं में navneet rana को और तमाम लोगों को के ऊपर कार्रवाई चल रही थी, अब शायद uddhav Thackeray उन धाराओं का इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। बड़ा विचित्र खेल चल रहा है महाराष्ट्र के अंदर। एक तरफ से Raj Thackeray हमलावर हैं uddhav Thackeray के ऊपर, तो दूसरी तरफ आज navneet rana ने भी पूरी तरीके से अपनी बंदूक uddhav Thackeray की तरफ मोड़ दी है, क्योंकि उन्हें सुप्रीम कोर्ट से कुछ ऐसी राहत मिली है जिससे उनका हौसला और बढ़ गया है। लेकिन पहले बात करते हैं कि Raj Thackeray को दरअसल जान से मारने की धमकी आखिर क्यों मिली। ये कोई दूसरे मुद्दे की बात नहीं है। बताया ये जा रहा है कि Urdu में लिखी गई ये चिट्ठी है, एक धमकी भरा पत्र है जिसमें Raj Thackeray को यह कहा गया है कि ये ज्यादा ये लाउडस्पीकर का विवाद उठाओगे तो तुम्हें जान से हाथ धोना पड़ेगा। Maharashtra Navnirman Sena के एक और लीडर का भी नाम उसमें डाला गया है। तो ये चिट्ठी जब आई तो पुलिस के पास, होम मिनिस्टर के पास बाकायदा उस चिट्ठी को ले जाकर Maharashtra Navnirman Sena के नेता ने दिया और ये चेतावनी दी है कि Raj Thackeray का बाल भी बांका हुआ, अगर कोई गड़बड़ी होती है, उनके ऊपर कोई हमला करने की कोशिश भी करता है तो पूरे महाराष्ट्र को जला दिया जाएगा। ये धमकी के ऊपर मनसे की दूसरी धमकी थी। लेकिन ये सारी चीजें क्यों हो रही है? दरअसल इससे पहले Raj Thackeray ने खुला पत्र लिखा और चेतावनी दी उद्धव ठाकरे सरकार को कि हमारे पेशेंस का टेस्ट मत लो, we are running out of patience. इस तरीके से हमारे ऊपर जुल्म मत करो कि हमारे जो, हमारा जो धैर्य है वो खो जाए। चिट्ठी बहुत ही ज्यादा uddhav Thackeray को टारगेट करने वाली चिट्ठी थी और उससे इतने ज्यादा शिवसेना के लोग परेशान हो गए कि uddhav Thackeray के सुपुत्र आदित्य ठाकरे ने इंडिया टुडे से जब ये सवाल जवाब उनसे किया गया इस चिट्ठी के बारे में, उन्होंने कहा कि एक पार्टी जो मर चुकी है, मतलब मनसे Raj Thackeray की पार्टी जो महाराष्ट्र में मर चुकी है, उसके ऊपर कोई बातचीत करना मेरे लिए ज़रूरी नहीं है। मतलब ये चिट्ठियां Raj Thackeray की राजनीतिक चालें शिवसेना को ज़रूर परेशान कर रही है। चिट्ठी में क्या लिखा गया वो आप सुनेंगे, आपको समझ में आ जाएगा कि शिवसेना किस तरीके से Raj Thackeray के हर हमले में उलझ चल, उलझती चली जा रही है। Raj Thackeray ने क्या लिखा? मेरे सभी देशवासियों से मस्जिदों पर लाउडस्पीकर हटाने की अपील करने के बाद महाराष्ट्र राज्य सरकार बौखलाहट में है। देश में सर्वोच्च न्यायालय और विभिन्न राज्यों के उच्च न्यायालयों द्वारा दिए गए निर्णयों का को लागू करने के लिए मेरे Maharashtra Navnirman Sena के कार्यकर्ताओं को लाउडस्पीकर हटाओ आंदोलन शुरू करने से पहले उन्हें मई को गिरफ्तार किया गया था। पुलिस द्वारा अट्ठाईस हजार महाराष्ट्र सैनिकों को निवारक नोटिस जारी किए गए, हजारों को निर्वासित किया गया और कई को जेल में डाल दिया गया। ध्वनि प्रदूषण फैलाने वाली और लोगों को परेशान करने वाली मस्जिदों पर अनधिकृत लाउडस्पीकर उतारने के लिए ना जा सके, इसलिए पिछले एक हफ्ता में मैंने सोचा है कि कैसे राज्य सरकार मनसे के कार्यकर्ताओं को दबाने के लिए पुलिस बल का इस्तेमाल कर रही है। क्या राज्य सरकार या पुलिस ने कभी मस्जिदों में छिपे हथियार और आतंकियों को खोजने के लिए ऐसा गिरफ्तारी अभियान चलाया है? पुलिस संदीप देशपांडे और अन्य कई कार्यकर्ताओं को तलाश कर रही है, जैसे कि वो पाकिस्तान के आतंकवादी हों या निजाम के हैदराबाद राज्य के रजाकार हैं। बेशक सभी मराठी लोग, सभी हिंदू खुली आंखों से देख रहे हैं कि मनसे कार्यकर्ताओं के खिलाफ यह क्रूर दमनकारी कार्रवाई करने का आदेश पुलिस ने दिया है। मुझे राज्य सरकार से केवल एक ही बात कहनी है, हमारे धैर्य की परीक्षा मत लो, सत्ता आती है जाती है, सत्ता का ताम्रपत्र कोई नहीं लाया, उद्धव ठाकरे आप भी नहीं। ये चिट्ठी मराठी में लिखी गई और ये सार्वजनिक हो गई, मतलब सीधे सीधे उन्होंने उद्धव ठाकरे के ऊपर हमला किया कि सत्ता अभी आपके पास है लेकिन ये सदा के लिए नहीं रहेगी। और जिस हिसाब से लाउड स्पीकर अभियान के चलते मनसे के कार्यकर्ताओं को प्रताड़ित किया जा रहा है, उन्हें ढूंढ ढूंढ कर चुन चुन के गिरफ्तार किया जा रहा है या उनको दरबदर कर दिया जा रहा है, मुंबई से बाहर कर दिया जा रहा है, तड़ी पार घोषित कर दिया जा रहा है या फिर उनके ऊपर प्रिवेंटिव एक्शंस लिए जा रहे हैं, ये दमनकारी और क्रूर तरीके से जो इस आंदोलन को दबाया जा रहा है वो ठीक नहीं है। ये हमारे धैर्य की परीक्षा लेना आप बंद करें। अब मसला उद्धव ठाकरे वर्सेस Raj Thackeray का चल ही रहा था कि आज अचानक सुप्रीम कोर्ट में एक और अलग केस चल रहा था कि जिस तरीके से हिंदुस्तान के अंदर में कई सारे मुख्यमंत्री राजद्रोह का केस लगा दे रहे हैं, जिस हिसाब से जजमेंट में साफ-साफ जज साहब ने जो बयान दिया है आज, उन्होंने साफ-साफ कहा कि hanuman chalisa के मसले पे भी कुछ लोग राजद्रोह का केस लगा दे रहे हैं, 124 ए, इसका इस्तेमाल बंद होना चाहिए। और आज जो आदेश दिया गया है कि आज के बाद से कोई भी राज्य सरकार, कोई भी सरकार या पुलिस किसी के खिलाफ ये 124 ए राजद्रोह का केस ना लगाएं। यही इसी केस के तहत दलित महिला सांसद navneet rana के खिलाफ उद्धव ठाकरे की सरकार ने कार्रवाई की थी और आज सुप्रीम कोर्ट ने इस कानून को, इस धारा को ही नल एंड वॉइड कर दिया है कि जब तक केंद्र सरकार इसके ऊपर रिथिंक ना करे, कोई इसे अप्लाई ना करे, किसी के ऊपर इस धारा को लगाया नहीं जाए। और इसलिए जब सुप्रीम कोर्ट का यह आदेश आता है तो उद्धव ठाकरे किस हिसाब से navneet rana से अब लड़ पाएंगे? अब तो हाईकोर्ट में भी यह मसला जाएगा तो हाईकोर्ट को भी यह मानना पड़ेगा चूंकि ये सुप्रीम कोर्ट का आदेश है तो navneet rana के ऊपर आप ये कार्रवाई नहीं कर सकेंगे, ये कार्रवाई आप Raj Thackeray के खिलाफ नहीं कर सकेंगे, ये कार्रवाई आप उन तमाम लोगों के खिलाफ जो hanuman chalisa का आंदोलन चला रहे हैं महाराष्ट्र के अंदर, उसके ऊपर ये कानून का इस्तेमाल नहीं हो पाएगा। और जब इतने सख्त कानून का इस्तेमाल नहीं हो पाएगा तो पुलिस किसी को गिरफ्तार भी नहीं कर पाएगी। तो ये जो दंभ, ये जो अहंकार, यही कंगना रनौत ने कहा था, ये समय का पहिया है, ये कब कहां कैसे ये उल्टा चलने लगेगा। अब सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद किसकी हिम्मत पड़ेगी?
किसकी हिम्मत पड़ेगी? और इस तरह के केसेस जितने भी पुराने हैं वो अगर कोर्ट में जाएंगे उनको बेल देना पड़ जाएगा, क्योंकि ये तो सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ अपने इरादे, अपने जजमेंट के जरिए साफ कर दिया है कि ये अंग्रेजों के जमाने का कानून है, इसकी कोई अब जरूरत हिंदुस्तान को नहीं है, इसमें बदलाव की जरूरत है। केंद्र सरकार उसमें बदलाव करेगी, मोदी सरकार इसमें बदलाव करेगी, तब तक इसका इस्तेमाल भी सुप्रीम कोर्ट ने आज वर्जित कर दिया। मतलब जितने भी अहंकारी मुख्यमंत्री हैं, जितने भी अहंकारी पुलिस अधिकारी हैं, सबके आज जो कहते हैं पर को कतर दिया है सुप्रीम कोर्ट ने। मतलब ये कि एक तरफ बीएमसी का चुनाव सिर पे मंडरा रहा है, दूसरी तरफ uddhav Thackeray और शिवसेना को परेशान करने वाले जो नेता हैं उनका हौसला बुलंद होता चला जा रहा है। और इसलिए ये चिट्ठी Raj Thackeray की और navneet rana का आज प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिस हिसाब से, जिस कॉन्फिडेंस से ये लोग शिवसेना के ऊपर हमलावर हैं, वो साफ-साफ बता रहा है कि अघाड़ी के अंदर एक हड़कंप सा मचा हुआ है। क्योंकि आज एक और खबर आई, खबर यूं आई कि शरद पवार अब ये कह रहे हैं कि बिना कांग्रेस पार्टी के कोई भी मोदी के खिलाफ मोर्चा बनाना असंभव है। ये सिग्नल है, ये सिग्नल ये है कि महाराष्ट्र में आगामी चुनाव कांग्रेस पार्टी के साथ मिलकर शरद पवार लड़ेंगे। ये जो अभी जितना भी एक्सपेरिमेंट वो कर रहे थे कि कभी मायावती के साथ, कभी, कभी ममता बनर्जी के साथ, तो कभी रेड्डी के साथ, चंद्रशेखर राव के साथ, ये जो गलवैयां चल रही थी, मीटिंग्स हो रही थी कि कोई नया गठबंधन क्रिएट करेंगे मोदी के खिलाफ, आज उसके ऊपर विराम लग गया। मतलब ये कि ये जो लाउड स्पीकर का मसला है महाराष्ट्र के अंदर एक ऐसा मुद्दा बन गया है जिसमें अघाड़ी सरकार, uddhav Thackeray की सरकार फंस गई है और इस फंसने के दौरान शिवसेना को सबसे ज्यादा नुकसान झेलना पड़ सकता है। हमारी नज़र इन तमाम खबरों पे बनी हुई है। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।